आज दिनांक 8 अप्रैल 2024 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में, जैसा कि आपको ज्ञात होगा, मामला लिस्ट था और पूरे देश भर की नजरें आज की सुनवाई पर टिकी हुई थी। पहला मामला ऑनरेबल जस्टिस गवई की बेंच में लगा हुआ था, जो कि उत्तराखंड का मैटर था। सबसे पहले वो टेकअप होता है और उस मामले की सुनवाई कंप्लीट होने के बाद से वहां से जो कुछ भी आउटकम होता है वो लेकर के एडवोकेट उपस्थित होते हैं ऑनरेबल जस्टिस अनिरुद्ध बोस और ऑनरेबल जस्टिस सुधांशु धूलिया जी के बेंच में, जो कि 11 अगस्त 2023 को जजमेंट दी थी। दो केसेस जो जो लगे हुए थे, पहला उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से संबंधित मामला और दूसरा एमपी की क्लेरिफिकेशन से संबंधित मामला। यूपी का मैटर अगर आप देखेंगे तो उसमें जो दो ऑनरेबल जस्टिस थे, उसमें एक ऑनरेबल जस्टिस अनिरुद्ध बोस और एक ऑनरेबल जस्टिस संजय कुमार थे। और जो स्पेशल बेंच आज बैठी थी उसमें ऑनरेबल जस्टिस सुधांशु धूलिया और ऑनरेबल जस्टिस अनिरुद्ध बोस थे। तो उत्तर प्रदेश वाला मामला चूंकि एक तरीके से उसमें एक अलग जस्टिस थे, इस वजह से एमपी वाले क्लेरिफिकेशन मामले के साथ ही उसको सुना गया और यूपी वाले जो एडवोकेट थे, यूपी वाले जो एडवोकेट थे वो भी आज एमपी के क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन में उपस्थित हुए। आज पूरे मामले की लगभग आधे घंटे सुनवाई चली है। सुनवाई अगर कहूँ तो सुनवाई तो 10 से 12 मिनट ही चली है, बाकी का आधे घंटे में से अगर 10 से 12 मिनट निकाल दीजिए जब एडवोकेट्स बोल रहे थे, उसके बाद का 12 मिनट के बाद का समय जो था वो पूरा समय ऑनरेबल जस्टिस ने लिया अपने जजमेंट को लिखाने के लिए। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई कंप्लीट करने के बाद से अपने 11 अगस्त के जजमेंट को क्लेरिफाई कर दिया है और इस जजमेंट के बाद से सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा भ्रामक स्थिति बनी हुई है। बहुत लोग कह रहे हैं कि बीएड जीत गया, कुछ लोग कह रहे हैं कि डीएलएड जीत गया। अब एक्चुअली में क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। 10-12 मिनट के बाद जब ऑनरेबल जस्टिस अपने फैसले को लिखवाना शुरू करते हैं तो इसका डीएलएड के एडवोकेट्स के द्वारा लगातार विरोध किया जाता है। आपको ज्ञात होगा कि ऑनरेबल श्री कपिल सिब्बल जी जो शिक्षा मित्र हैं उनकी तरफ से यहाँ पर उपस्थित हुए थे, स्पेशली उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती वाले मामले में। और एक और यूपी से ही आ, महिला एडवोकेट उपस्थित हुई थी जो कि लास्ट हियरिंग में भी उपस्थित हुई थी, और मध्य प्रदेश से संबंधित एडवोकेट भी उपस्थित थे और अन्य राज्यों से भी संबंधित एडवोकेट उपस्थित थे। तो उन्होंने जब सुप्रीम कोर्ट अपना माम, अपना जजमेंट लिखवाना शुरू करती है तो उसका अपोज करते हैं, ये कहते हुए श्री कपिल सिब्बल जी ये कहते हैं कि चूंकि आपने उनहत्तर हज़ार वाले मैटर में लास्ट टू लास्ट हियरिंग में आपने नोटिस इशू किया था, तो आप उन नोटिस को सर्व हुए बिना या फिर उन मैटर में उन पक्षों को सुने बिना आप जजमेंट कैसे दे सकते हैं। इसके बाद से डीएलएड के एडवोकेट्स ने यह कहा कि जिन राज्यों में भर्तियां सब्जेक्ट टू आउटकम थी उन राज्यों की भर्तियों का क्या होगा। आप तो डायरेक्टली बिना उन मैटर को सुने या फिर जो आपने लास्ट हियरिंग में जो आपने नोटिस इशू किया था यूनियन ऑफ इंडिया को और एनसीटी को, उनका आप पक्ष नहीं जान रहे हैं कि उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने अपना आंसर काउंटर फाइल किया या नहीं किया, ये सारे मैटर अभी धरातल पर नहीं थे। जो दो प्रश्न पूछे गए थे कि क्या इनको ब्रिज कोर्स करा करके इनको डीएलएड के इक्विवेलेंट किया जा सकता है और कुल कितने पद खाली हैं, इन सभी मैटर को लेकर के डीएलएड के एडवोकेट्स के द्वारा लगातार अपोज किया जा रहा था कि आप डायरेक्टली जजमेंट नहीं सुना सकते। वहां पर एक वर्ड का यूज किया जा रहा था कि नेचुरल जस्टिस करने की बात चल रही थी। नेचुरल जस्टिस आपको ज्ञात होगा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल है 142 जिसका प्रयोग करते हुए सुप्रीम कोर्ट अपने जजमेंट को दे सकती है। मतलब कि अगर कोई एक ऐसा कानून जो कि भारतीय संविधान में नहीं है या फिर जो कि अभी कानून में एग्जिस्ट नहीं करती है और सुप्रीम कोर्ट को अगर लगता है कि संपूर्ण न्याय के लिए इस प्रकार का डिसीजन दिया जा सकता है तो आर्टिकल 142 का प्रयोग करके वो इस प्रकार के जजमेंट दे सकती है और संसद या फिर इस प्रकार के कानून बनाने की जिम्मेदारी सरकार को दे दी जाती है। तो यहाँ पर लगातार डीएलएड के एडवोकेट्स के द्वारा इसका अपोज किया जा रहा था कि आप नेचुरल जस्टिस करिए और बिना पक्षों को सुने, जो आपने पहले नोटिस इशू किया था उन पक्षों को सुने बिना आप जजमेंट नहीं दे सकते हैं। उसके बाद से ऑनरेबल जस्टिस ने उन सबको डिनाई किया और अपने जजमेंट को लिखाना शुरू करती है। सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हमारा जो 11 अगस्त 2023 का जजमेंट है, जिसके क्लेरिफिकेशन को लेकर के पूरे देश भर के अभ्यर्थी और रिक्रूटमेंट एजेंसियां वेट कर रही हैं, वो प्रोस्पेक्टिव नेचर का होगा। प्रोस्पेक्टिव यानी कि वह जिस दिन से जजमेंट दिया गया उस दिन से लागू हो जाएगा। अब इसका मतलब यह हो गया कि 11 अगस्त 2023 के पहले की जितनी भी भर्तियां होंगी वो सारी सेफ हो गई। ये आप एक नज़र से देख रहे हैं, लेकिन इसमें सुप्रीम कोर्ट ने आगे भी कुछ वर्डिंग्स जोड़े हैं जिसके बाद से और ज़्यादा चीज़ें आपको क्लियर होंगी। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि ऐसी जो रिक्रूटमेंट एजेंसी की एडवर्टीजमेंट हैं जिसमें हमारे जजमेंट से पहले जो भी एडवर्टाइज हो चुके हैं और जिसमें मिनिमम एलिजिबिलिटी डीएलएड के साथ बीएड को मेंशन किया गया था, वो सारे जो अपॉइंट हो चुके हैं वो सारे अपनी सर्विसेज जारी रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ध्यान से सुनिए, फिर से मैं बोल रहा हूँ, 11 अगस्त 2023 के जजमेंट से पहले ऐसे राज्यों की भर्तियां जहां पर BEd as a minimum eligibility उस एडवर्टीजमेंट में शामिल थी और वो अपॉइंट हो चुके हैं, मतलब उनकी अपॉइंटमेंट कब होनी चाहिए, 11 अगस्त से पहले हो जानी चाहिए। अगर वो अपॉइंट हो चुके हैं तो उनकी नौकरी पर कोई भी खतरा नहीं है, वो अपनी नौकरी जारी रख सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक वर्ड और भी जोड़ा कि वो ऐसे अभ्यर्थी नहीं होने, होने चाहिए जिस पर कोई भी कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा कोई मैटर इंपोज किया गया हो। अब ये वर्ड ही पूरे मामले को जस्टिफाई करता है। सुप्रीम कोर्ट ने ये तो क्लियर कर दिया कि हमारा जजमेंट जो है वो 11 अगस्त 2023 से लागू होगा और इस जजमेंट से पहले जो भी बीएड अभ्यर्थी अपॉइंट हो चुके हैं वो पूरी तरीके से सेफ हैं, अपनी नौकरी कर सकते हैं, लेकिन उस पर कोई भी कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा कोई मैटर इंपोज नहीं किया गया होना चाहिए। इसका मतलब क्या होगा, कोर्ट ऑफ लॉ क्या होती है, देखिए मजिस्ट्रेट लेवल से ऊपर जितने भी कोर्ट्स होते हैं, मजिस्ट्रेट लेवल इंक्लूड करते हुए जितने भी ऊपर के कोर्ट होते हैं वो कोर्ट ऑफ लॉ के अंतर्गत आते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि उसमें हाई कोर्ट भी आएगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि ऐसा बीएड अभ्यर्थी जो 11 अगस्त 2023 से पहले ज्वाइन कर चुका है वो सेफ तो है, लेकिन उस पर कोई भी कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा मैटर इंपोज नहीं किया जाना चाहिए, यानी कोई भी हाई कोर्ट उस भर्ती को सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं रखनी चाहिए। इसका मतलब ये हो गया कि जिन भी राज्यों में भर्तियां सब्जेक्ट टू आउटकम हैं और हाई कोर्ट ने या फिर हाई कोर्ट में मामला पेंडिंग है या फिर हाई कोर्ट में, में मामला निस्तारित हो चुका है, वो सारे अभ्यर्थी डायरेक्टली इससे प्रभावित होंगे। मैं समझ रहा हूं आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, फिर से एक बार समझिए। 11 अगस्त 2023 से पहले जो बीएड अभ्यर्थी चयनित हो चुके हैं वो सेफ हैं, उन पर कोई खतरा नहीं है। लेकिन किसी भी, जिस भी राज्य की वो भर्ती होगी जिसमें बीएड चयनित हुआ है, उस राज्य में वो मैटर या तो हाईकोर्ट में निस्तारित हो चुका हो या फिर हाईकोर्ट में पेंडिंग हो, इस प्रकार की वो भर्ती नहीं होनी चाहिए। यानी वो भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं होनी चाहिए हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में, वो भर्तियां सेफ हैं। अब आप ऐसे समझिए, मान लीजिए किसी राज्य में कोई एडवर्टीजमेंट निकली और उस राज्य में बीएड अभ्यर्थियों को चैलेंज नहीं किया गया, यानी हाईकोर्ट में भी मामला नहीं था और सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला नहीं था, यानी कि जब सुप्रीम कोर्ट ने अक्टूबर 2022 में सभी राज्यों को इन्वाइट किया था कि आप अपने अपना पक्ष आकर के रख सकते हैं, वहां पर अगर उस भर्ती से संबंधित जो भी रिक्रूटमेंट एजेंसी है या फिर राज्य सरकार के द्वारा मैटर को चैलेंज या फिर अपना पक्ष नहीं रखा गया, यानी सुप्रीम कोर्ट ने या फिर उस राज्य की हाईकोर्ट ने अगर उस भर्ती को बीएड एलिजिबिलिटी से संबंधित मामले को अपने अंदर, अपने डिसीजन के अंडर यानी सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं रखी है, तो ऐसे बीएड अभ्यर्थी पूरी तरीके से सेफ है और उनकी नौकरी पर कोई भी खतरा नहीं है। लेकिन जिन भी राज्यों में भर्तियां सब्जेक्ट टू आउटकम थी, उन राज्यों की भर्तियां हाईकोर्ट डिसाइड करेगा, यानी कि उनकी बीएड की एलिजिबिलिटी हाईकोर्ट निश्चित करने वाला है। ये शब्द सुनने के बाद से जो डीएलएड के एडवोकेट्स थे उन्होंने थैंकफुल कहा, ग्रेटफुल कहा सुप्रीम कोर्ट को इस वजह से भी, क्योंकि इससे पहले लगातार वो इस बात को उठा रहे थे कि आप जो जजमेंट 11 अगस्त 2023 से लागू कर रहे हैं, फिर तो उन लोगों के साथ अन्याय हो जाएगा जो कि ऐसे डीएलएड कैंडिडेट थे जो कि न्याय का वेट कर रहे थे और भर्तियों को सब्जेक्ट टू आउटकम रखा था हाईकोर्ट ने, तो फिर सब्जेक्ट टू आउटकम रखने का मतलब क्या हो गया? तो उसी पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम ऐसे लोगों को सेव कर रहे हैं जो कि सब्जेक्ट टू आउटकम जिसकी नियुक्ति नहीं हुई है, जिसकी नियुक्ति सब्जेक्ट टू आउटकम हुई है, यानी कि जिस भी बीएड कैंडिडेट पर कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा कोई मैटर इंपोज किया गया है, इंपोज करने का मतलब कि बीएड की एलिजिबिलिटी को सब्जेक्ट टू आउटकम रखा गया है। कोर्ट ऑफ लॉ का मतलब जैसे मजिस्ट्रेट्स और उससे ऊपर जितने भी कोर्ट्स होते हैं, हाई कोर्ट भी उसमें आती है कोर्ट ऑफ लॉ में, तो हाई कोर्ट ने अगर भर्ती को सब्जेक्ट टू आउटकम रखा है तो वो बीएड कैंडिडेट सेफ नहीं है, वो बीएड कैंडिडेट सेफ हैं जो कि सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं रहते हुए चयनित हुए हैं। बाकी जिन भी राज्यों में सब्जेक्ट टू आउटकम वाली भर्ती है वो बीएड अभी सेफ नहीं है, उन पर हाईकोर्ट तय करेगी। जहां पर हाईकोर्ट डिसीजन ले चुकी है वो तो लागू हो ही जाएगा, और जहां पर डिसीजन पेंडिंग है वो हाईकोर्ट तय करेगी और हाईकोर्ट के डिसीजन से चीजें स्पष्ट होंगी। उम्मीद करता हूं आप डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। एक बार मैं फिर से स्पष्ट कर रहा हूं, 11 अगस्त 2023 के जजमेंट से पहले जो भी बीएड अभ्यर्थी चयनित हो चुके हैं और वो बीएड अभ्यर्थी किसी भी हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन उनका चयन नहीं हुआ है तो वो सेफ है, वो अपनी नौकरी कर सकते हैं, उन पर कोई भी खतरा नहीं है। लेकिन जो बीएड कैंडिडेट जिनकी नियुक्ति ऑनरेबल हाई कोर्ट या फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अधीन हुई है वो डायरेक्टली इससे प्रभावित होंगे। मैं जान रहा हूं अब आपके मन में उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला आ रहा होगा कि ये क्या होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में आठ सौ इक्यासी वाला मैटर था जो कि उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ था। यहाँ पर अगर आपको ज्ञात होगा जो यूपी से फीमेल एडवोकेट मैम उपस्थित थी, वो लगातार उत्तर प्रदेश के मामले पर क्लेरिफिकेशन चाह रही थी, लेकिन ऑनरेबल जस्टिस ने उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर कुछ भी बोलने से एक तरीके से नहीं बोला है। तो उस हिसाब से आप देख लीजिए, यूपी का मैटर अभी पूरी तरीके से क्लियर नहीं कहा जा सकता। बाकी के राज्यों में ये तस्वीर बिल्कुल साफ हो चुकी है कि जिन भी राज्यों में भर्तियाँ सब्जेक्ट टू आउटकम थी वो मैटर हाईकोर्ट डिसाइड करेगा या फिर जहाँ पर डिसाइड हो चुकी हैं वो चीज़ें लागू होंगी। और बाकी जिन राज्यों में भर्तियाँ सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं थी उन राज्यों में सीधे तौर पर आप ये समझिए कि ये 11 अगस्त से फैसला लागू होगा, या इसका मतलब ये हो गया कि फ्रेश रिक्रूटमेंट में तो बीएड बिल्कुल ही बाहर है। बाकी 11 अगस्त से पहले जिन भी भर्तियों में उनको ज्वाइनिंग मिल चुकी है और भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं थी वो भी पूरी तरीके से सेफ हो चुके हैं। अब एक एक करके राज्यवार अगर हम लोग बात करें तो छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ में आपको ज्ञात होगा ज्वाइनिंग जो हुई थी वो 11 अगस्त के बाद हुई थी, तो उनके ऊपर बहुत बड़ा तलवार है, उनके ऊपर खतरा है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट ने भी उनके अगेंस्ट में फैसला दे दिया है। तो ऐसे बीएड कैंडिडेट अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं और आप ज्वाइन किए थे, चूंकि हाईकोर्ट ने आपको बाहर कर दिया और आज क्लेरिफिकेशन से भी ये बातें क्लियर हो गई हैं, तो आप निश्चित तौर पर अब खतरे में हैं। मध्य प्रदेश की बात कर ली जाए तो मध्य प्रदेश में जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम थी और हाईकोर्ट में अभी मामला 15 तारीख को आई थिंक लगा हुआ है सुने जाने के लिए। वहाँ की स्टेट, स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश के द्वारा हाईकोर्ट में मामले को ना सुना करके डायरेक्टली वो सुप्रीम कोर्ट मैटर को ले गई थी। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट में मामला चला था तो हाईकोर्ट उस पर कोई भी हियरिंग नहीं कर रही थी। अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया है कि जिस पर मैटर इंपोज नहीं था, यानी चूंकि मैटर इंपोज था बीएड, एमपी बीएड वाले कैंडिडेट के ऊपर, तो वो मैटर अब कौन डिसाइड करेगा? वो मैटर अब हाईकोर्ट डिसाइड करेगी। हाईकोर्ट में मामला अभी ऑलरेडी पेंडिंग है, तो वो मैटर अब हाईकोर्ट में जाएगा। 15 अप्रैल 2024 को आई थिंक वहां पर हियरिंग होने वाली है। इसके बाद से छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया। बिहार की बात करें तो बिहार में ऑलरेडी मैटर जो छठे चरण से संबंधित मैटर था वो इंपोज किया गया था हाईकोर्ट के द्वारा, पटना हाईकोर्ट के द्वारा, और पटना हाईकोर्ट ने डिसीजन दे दिया है 11 अगस्त के जजमेंट के हिसाब से, तो वहां पर भी मैटर क्लियर है कि वहां पर बीएड खतरे में रहेगा। अब आते हैं उत्तराखंड मैटर, तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के द्वारा भी डिसीजन दे दिया गया है और आज सुप्रीम कोर्ट में भी मामला था तो वो भी मैटर डिसाइड कर दिया गया, तो वहां पर भी बीएड पर खतरा ही है। उसके बाद से बात करते हैं, अ, अगर मैं आपको बात बताऊं हिमाचल प्रदेश वाला मामला, तो हिमाचल प्रदेश वाले मामले में वहां की हाईकोर्ट ने राहत दिया है और वो जो राहत दिया है, चूंकि वहां पर मैटर रिव्यू के तौर पर जो डीएलएड वाले कैंडिडेट थे वो लेकर के गए थे और उस समय चूंकि वो लीगल पोजीशन में था, इस वजह से हाईकोर्ट ने बीएड के फेवर में फैसला दिया है, तो वहां पर वो फैसला लागू रहेगा, यानी हिमाचल प्रदेश में बीएड सेफ रहेगा। यूपी की बात कर लें तो यूपी उत्तर प्रदेश में देखिए हाईकोर्ट में कोई भी मामला सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं था। चौदह पाँच सौ अड़तालीस जो अभी हाल ही में हाईकोर्ट के द्वारा निस्तारित किया गया है, वो मैटर वापस ले लिया गया डीएलएड एडवोकेट्स के द्वारा, डीएलएड के एडवोकेट्स के द्वारा, ठीक है। और इस वजह से हाईकोर्ट ने उस मैटर को निस्तारित कर दिया है। और आठ सौ इक्यासी वाला जो मैटर था जो कि सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, वो सिमिलर मैटर होने के साथ होने की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने उसको कनेक्ट कर दिया था देवेश शर्मा जी की याचिका के साथ। तो चूंकि वो भर्ती उस समय सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं थी, ध्यान से समझिए, चूंकि वह भर्ती उस समय सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं थी और इसलिए इसलिए वो मैटर पर सुप्रीम कोर्ट ने आज कुछ भी कहने से एक तरीके से कुछ कहा ही नहीं है यूपी के क्लैरिफिकेशन को लेकर के, ठीक है। यूपी की तरफ से कपिल सिब्बल जी भी उपस्थित थे, तो उनके मैटर पर कुछ भी सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा है। तो यूपी का मैटर जो है वो अभी भी कुछ भी कहा जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है यूपी के मैटर पर कहने के लिए, क्योंकि आठ सौ इक्यासी वाला मैटर या फिर सुप्रीम कोर्ट ने जिन भी राज्यों की भर्तियां अपने सब्जेक्ट टू आउटकम ली थी, तो उस वाले मैटर पर ये वाला किस तरीके से प्रभाव डालेगा वो अभी क्लियर नहीं कहा जा सकता जब तक कि जजमेंट नहीं आ जाता। तो अभी आपको जजमेंट का वेट करना होगा यूपी वाले मैटर को लेकर के। बाकी अन्य राज्यों में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट बिल्कुल क्लियर है कि जिन भी राज्यों में बीएड, ऐसे बीएड कैंडिडेट जो कि ऑनरेबल हाईकोर्ट के द्वारा उन पर मैटर एलिजिबिलिटी से संबंधित मैटर इंपोज किया गया है, यानी कि वो सब्जेक्ट टू आउटकम भर्ती है, उसमें बीएड की एलिजिबिलिटी हाईकोर्ट तय कर चुकी है या फिर करेगी, यानी हाईकोर्ट जो फैसला देगा वो लागू होगा। और ऐसे बीएड कैंडिडेट जो 11 अगस्त से पहले ज्वाइन कर चुके हैं और उन पर कोई भी इस प्रकार का मैटर इंपोज नहीं किया गया था एलिजिबिलिटी से संबंधित हाईकोर्ट के द्वारा या या फिर एनी कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा, तो उन पर कोई भी खतरा नहीं है, वो अपनी नौकरी करते रहेंगे। ब्रिज कोर्स और ये सभी मामले कैसे होंगे, क्या होगा, इसके संबंध में आ, क्या एनसीटी ने कहा, क्या यूनियन ऑफ इंडिया ने कहा, इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है और इसी का अपोज कर रहे थे डीएलएड वाले कैंडिडेट्स। और ये कब कराया जाएगा, कौन कराएगा, कब तक होगा, इसके बारे में भी कुछ भी जानकारी नहीं है। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि जिनका 11 अगस्त से पहले ज्वाइनिंग हो चुका है और मैटर कोर्ट में नहीं था या फिर सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं था, वो अपनी नौकरी जारी रख सकते हैं, उनके ऊपर कोई भी खतरा नहीं है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।